नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं कल के लिए मार्केट के लेवल्स के बारे में। आज हमने देखा पुणे इंडियन मार्केट में अच्छी खासी अपने को तेजी देखने को मिली, स्टॉक्स के अंदर शॉर्ट कवरिंग या फिर बात करें इंडेक्स के अंदर, सभी के अंदर अच्छी खासी उछाल देखने को मिली। लास्ट के कुछ मिनटों में अपने को देखने को मिला बिकवाली, तो क्या ये लेवल अपने को सूट कर सकते हैं आने वाले बुल मार्केट के लिए, या फिर यहाँ पे दोबारा से बिकवाली हो सकती है हावी? इन सारे लेवल्स को यहाँ वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक और चैनल पर नए हो तो करना सब्सक्राइब। तो सीधा आते हैं चार्ट ऊपर और बात करते हैं लेवल्स के बारे में। तो शुरू से शुरू करते हैं, आते हैं NIFTY के चार्ट के ऊपर और बात करते हैं उसके लेवल्स के बारे में। आज हमने देखा लगभग एक परसेंट की तेजी देखने को मिली। क्लोजिंग की बात करते हैं तो पच्चीस हजार तेरह के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है और पॉइंट में कैलकुलेट करते हैं तो दो सौ सत्रह पॉइंट यहाँ पे अपर हैंड में बंद होते हुए दिखी है NIFTY. अब यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो अभी के अकॉर्डिंग जो सपोर्ट नजर आता है वो आज का लो और कल का लो दोनों को हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो अपने पास जो सपोर्ट निकल के आता है वो होने वाला है चौबीस हजार सात सौ का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे। जब तक चौबीस हजार सात सौ का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक नहीं होता, लास्ट टाइम भी बोला था कि अपने को बेयरिश नहीं होना है, लेकिन जब, जब जैसे ही अपने को टूटते हुए देखेगा एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिलेगा अपने इंडियन मार्केट में, एक बहुत अच्छे खासा करेक्शन अपने को आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। इस लेवल को ध्यान में रख के चलना है। बात करते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं NIFTY के लिए। तो कल के जब मैं हमने वीडियो में आपके साथ शेयर किया था ये रेजिस्टेंस था ऑलमोस्ट इसी के पास से यहाँ पे लास्ट में थोड़ी सी, अगर यहाँ पे हम आते हैं तो थोड़ा सा एग्रेसिव तरीके से लास्ट में थोड़ी सी बिकवाली देखने को मिली, लेकिन सबसे बड़ी बात है यहाँ पे अपने को रेजिस्टेंस फेस करते हुए दिख रही है NIFTY. तो अगर गैप अप होती है फिर तो ठीक है, नहीं तो गैप अप नहीं होती है तो अपने को फर्स्ट हाफ में अपने को नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल सकता है इंडियन मार्केट में, और फिर दोबारा से हो सकता है रिकवरी के साइन देखने को मिले, लेकिन पहले हाफ में अपने को हो सकता है थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिल जाए। लेकिन अगर ये सस्टेन करना स्टार्ट कर देती है, शॉर्ट कवरिंग अगर आ जाती है अच्छी खासी, तब इसका रेजिस्टेंस कोई भी काम नहीं होगा, क्योंकि अच्छी खासी यहाँ पे अपने को अपर हैंड देखने को मिलेगा। तो सबसे बड़ी बात है कि अपने को सस्टेन करना बहुत ज्यादा जरूरी है NIFTY को पच्चीस हजार एक सौ पचास के ऊपर। अगर उसके ऊपर सस्टेन करने में सक्षम रह जाती है तो NIFTY के अंदर ऊपर के जो टारगेट देखने को मिलेंगे वो होंगे पच्चीस हजार तीन सौ का पहला टारगेट होगा। उसके बाद देखेंगे तो पच्चीस हजार तीन सौ नब्बे से लेकर हो सकता है पच्चीस हजार पांच सौ पचास के ऊपर के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं सपोर्ट लेवल की। अभी के अकॉर्डिंग मुझे ऐसा कुछ सपोर्ट लेवल कोई प्रॉपर नजर आता नहीं है, लेकिन फिर भी जहां से कल और परसों के लास्ट के जो लो हमने देखा उसको हम लोग कैलकुलेट करके चल सकते हैं। तो उस लो को अगर मैं यहाँ पे मार्क करता हूं तो मैं इस तरीके से मार्क कर सकता हूं। तो यही अपना होने वाला है एक सपोर्टिंग लेवल जो कि निकल के आता है चौबीस हजार आठ सौ से लेकर चौबीस हजार सात सौ का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे या फिर एक घंटे की क्लोजिंग बेसिस पे, ऐसा हम लोग मान के चल सकते हैं। तो ये सपोर्ट होने वाला है, ये अपना रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो अच्छा खासा अपने को ऊपर के लेवल देखने को मिल जाएंगे। बात करेंगे bank NIFTY के बारे में। अब bank NIFTY की बात करते हैं तो लगभग यहाँ पे एक परसेंट से भी ज्यादा तेजी देखने को मिली है। पॉइंट में आते हैं तो पांच सौ बयालीस पॉइंट यहाँ पे अपर हैंड में क्लोजिंग देखने को मिली है। और जहां पे एक टाइम bank NIFTY ने अच्छा खासा लीड किया था मार्केट को और एक बार हाई बनाया था इसने इक्यावन हजार एक सौ छिहत्तर का, और क्लोजिंग होते होते लास्ट में थोड़ा सा यहाँ बिकवाली देखने को मिली है।
तो अगर क्लोजिंग की बात करते हैं तो इक्यावन हजार बीस के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। कल के कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं, तो NIFTY के अंदर जैसा हमने देखा कि नीचे के साइड में कुछ अच्छे खासे लेवल है नहीं, लेकिन अगर bank NIFTY में आते हैं तो bank NIFTY के पास और भी बैकअप प्लान है। और बैकअप प्लान की अगर बात करते हैं तो अपने पास ये लेवल ध्यान है जो कि पचास हजार एक सौ पैंतीस से लेकर उनचास हजार छह सौ बीस का लेवल होगा, जिसके ओरिजिन की अगर बात करते हैं तो वो निकल के आता है उनचास हजार नौ सौ पचास का लेवल, जहां पे दोबारा से एक अच्छा खासा खरीदारी देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी हमें वहां तक नहीं सोचना है जब तक ये पचास हजार तीन सौ बीस के लेवल को क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक ना कर दे, अपने को ज्यादा बेरिश नहीं होना है। अब बात करते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। कल के लिए जैसा कि आपके साथ रेजिस्टेंस मैंने बताया था, वहां तक अभी bank NIFTY तो नहीं पहुंची है, लेकिन हाँ अगर मैं बात करता हूं कि रेजिस्टेंस के लेवल की, तो वो निकल के आता है इक्यावन हजार चार सौ सत्तर से लेकर इक्यावन हजार सात सौ पचास के लेवल, जो कि बढ़िया रेजिस्टेंस साबित हो सकता है कल के लिए। और इसके ऊपर अगर फिसलती है, मतलब ऊपर चलती है और बुल रन यहाँ पे कंटिन्यू रहती है, तो बहुत ज्यादा जरूरी होगा इक्यावन हजार आठ सौ के ऊपर सस्टेन करना। इक्यावन हजार आठ सौ के ऊपर जब सस्टेन करे तब अपने को दोबारा से ऊपर की ऊंचाइयां लगाता हुआ दिख सकता है bank NIFTY, जहां पे फिर अपने को ऊपर के टारगेट देखने को मिलेंगे। बावन हजार पचास का पहला टारगेट होगा, उसके बाद देखेंगे बावन हजार दो सौ पचास और उसके बाद हो सकता है बावन हजार तीन सौ के लेवल भी टच कर जाए। और वहीं पे एक निकल के आता है बहुत अच्छा खासा रेजिस्टेंस, जहां पे बैक टू बैक दो रेजिस्टेंस होने वाले हैं, बावन हजार दो सौ अस्सी से लेकर बावन हजार छह सौ का लेवल, जो कि बढ़िया रेजिस्टेंस हो सकता है और वहां से दोबारा से हो सकता है बिकवाली देखने को मिल जाए। अब बात करने वाले हैं सपोर्ट लेवल की। अगर मैं यहाँ पे देखता हूं तो NIFTY के अंदर जैसा हमने देखा कोई अच्छा खासा अपने पास सपोर्ट है नहीं, लेकिन bank NIFTY ने अच्छे खासे यहाँ पे उछाल दिखाई है। लास्ट के दो दिनों में ठीक ठाक से रिकवरी भी दिखाई थी, तो इसके अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है bank NIFTY का अगर मैं पैनिक की सिचुएशन देखता हूं तो यहाँ पे लेवल निकल के आता है पचास हजार नौ सौ का। पचास हजार नौ सौ को नीचे जब bank NIFTY सस्टेन करना स्टार्ट करेगी तब अपने को इंट्राडे में अच्छा खासा पैनिक देखने को मिल सकता है। वहीं देखते हैं हम लोग अगर सपोर्ट लेवल की, तो सपोर्ट लेवल जो मुझे निकल के आता है वो बहुत अच्छा खासा सपोर्ट होगा, वो पचास हजार आठ सौ नब्बे से लेकर पचास हजार तीन सौ बीस का जो लेवल होगा बढ़िया सपोर्ट निकल के आ सकता है इंट्राडे बेसिस के लिए bank NIFTY में। अब बात करने वाले हैं चुनिंदे स्टॉक्स के बारे में, जहां पे एक अच्छा खासा बुल रन देखने को मिल सकता है मार्केट ने अगर सपोर्ट किया तो। तो सबसे पहले जो अपने रडार पे आने वाला है वो है मार्केट का लीडर रिलायंस। अगर रिलायंस की बात करते हैं तो आज लगभग दो परसेंट का यहाँ पे अपर मूव देखने को मिला। पॉइंट पे कैलकुलेट करते हैं तो लगभग 53 पॉइंट यहाँ पे अपर हैंड क्लोजिंग अपने को क्लोजिंग देखने को मिली है कल के मुकाबले, और सत्ताईस सौ चौरानवे के आसपास क्लोजिंग यहाँ पे लगाता हुआ दिखा है। लेकिन जैसा कि कल भी हमने यहाँ पे वीडियो में डिस्कस किया था कि एक ये बहुत बढ़िया डिमांड जोन है, अभी तक उसने इसको टच नहीं किया है। तो अगर कोई अगर गैप अप, गैप डाउन भी देखने को मिलता है, अगर मार्केट यहाँ से ट्रैप भी करती है अपने को, तो लेवल को बस फॉलो करना है और ट्रैप करने पे अगर इस लेवल के आसपास आती है तो अपने को दोबारा से खरीदारी का मौका मिल सकता है। बाकी मैंने यहाँ पे एसआईपी करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन ज्यादा क्वांटिटी में नहीं, कुछ कुछ क्वांटिटी में। लेकिन अगर यहाँ पे मौका मिलता है तो बहुत अच्छा खासा अपने को लेवल मिल जाएगा, साथ में छोटा सा रिस्क होगा और रिवॉर्ड अच्छे खासे मिल सकते हैं। तो इसको रडार, अपने को रडार में रख के चलना है।
और लेवल की जैसा कि कल में, कल भी हमने बात किया था, जो अपना लेवल निकल के आया था रिलायंस का 2700 से लेकर 2650 का लेवल है, जहां पे अच्छा खासा बाइंग जोन निकल के आ सकता है। जिसके ओरिजिन की बात करते हैं तो वो निकल के आता है छब्बीस सौ अस्सी से पिचासी का लेवल, तो इसको ध्यान में रख के चलना है। बात करने वाले हैं टेक महिंद्रा के बारे में। कल भी हमने बात किया था टेक महिंद्रा के बारे में, आज भी बात करने वाले हैं टेक महिंद्रा के बारे में। टेक महिंद्रा में क्या है, आज भी अच्छी खासी क्लोजिंग देखने को मिली और आज भी हमने देखा IT sector में मतलब ठीक ठाक सी अपने को खरीदारी आती हुई दिखी है। एक हम लोग बोलेंगे तो कुछ चुनिंदा स्टॉक्स है जिन्होंने रेड में क्लोजिंग दी है, बाकी स्टॉक ने अच्छा खासा यहाँ पे आज के दिन में अच्छा खासा आउट परफॉर्म किया है। तो अगर मैं टेक महिंद्रा की बात करता हूं तो टेक महिंद्रा जब तक यहाँ पे 1570 का लेवल ब्रेक ना कर जाए अपने को बेरिश नहीं होना है। और यहाँ पे अगर थोड़ा सा ये मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट आने वाले हैं IT sector में अच्छे खासे स्टॉक्स के, तो उनका वेट कर रहा है, उसके बाद अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा। क्योंकि हम लोग अगर डेट यहाँ पे देखते हैं तो लगभग 19 अगस्त से यहाँ पे ऑलमोस्ट अक्टूबर आने को है, लगभग हम लोग बोल सकते हैं कि एक तरीके से दो महीना यहाँ पे कंप्लीट होने को है। और तब से ये एक ही रेंज में घूमता हुआ दिख रहा है, जो कि 1570 से लेकर 1670 के रेंज में घूमता हुआ दिख रहा है। तो हो सकता है कोई ये रिजल्ट का यहाँ पे वेट करता हुआ दिख रहा है, रिजल्ट अगर इनके फेवर में आते हैं तो अच्छा खासा बूम यहाँ पे लगाते नजर आएंगे। क्योंकि IT stock की बात करें या फिर बात करें IT sector की, अच्छा खासा मुझे यहाँ से बुलिश लग रहे हैं, बस मार्केट यहाँ से कोई बड़ा बवंडर ना कर जाए। बात करने वाले हैं इन्फी के बारे में। अब इन्फी की सबसे बड़ी बात है कि इन्फी का आने वाला है रिजल्ट, जो कि आने वाला है 17 अक्टूबर थर्सडे के दिन। अब यहाँ पे चार्ट के अकॉर्डिंग अगर मैं देखता हूँ काफी बुलिश लग रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ही ये आज के हाई की बात करें तो उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ के ऊपर जैसे सस्टेन करना स्टार्ट करेगा, यहाँ पे नई ऊंचाई यहाँ पे छू सकता है। और डाउन साइड की अगर मैं देखता हूं तो डाउन साइड मुझे ऐसा लगता है कि ये 1850 के नीचे नहीं जाना चाहिए, मतलब 1850 का बढ़िया सपोर्ट है उस केस में अगर यहाँ पे कोई बिकवाली आती है तो। लेकिन अगर मैं अभी के अकॉर्डिंग देखता हूं तो ये सपोर्ट नजर आता है 1870 का, मतलब 1870 अभी के अकॉर्डिंग सपोर्ट है। लेकिन अगर कोई बड़ी बिकवाली आती है तो यहाँ पे 1850, 1855 का एक बढ़िया सपोर्ट निकल के आता है इन्फी के अंदर। तो इसको रडार में रख के चलना है। जैसे इसके ऊपर निकलेगा एक अच्छा खासा बूम नजर, नजर आ सकता है 1965, 1962 के ऊपर। बात करने वाले हैं टीसीएस के बारे में। टीसीएस भी अच्छे खासे सपोर्ट के आसपास यहाँ पे रिस्पेक्ट करता हुआ दिख रहा है, लेकिन सबसे जरूरी बात है, कल भी वीडियो में हमने डिस्कस किया था तैतालीस सौ पैंतीस, तैतालीस सौ चालीस के ऊपर सस्टेन करना। उसके ऊपर जब ये सस्टेन करना स्टार्ट करेगा तो यहाँ पे IT sector में बूम होगी और टीसीएस को तो ऊपर तक रोकने के लिए कुछ भी नहीं है। तो मतलब 4420 या फिर बोले तो 4470, 4500 के ऊपर तक के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं।
बात करने वाले हैं यहाँ पे ASIAN Paints के बारे में। ASIAN Paints का हम लोग इस बात इसलिए बात करें क्योंकि अच्छे खासे डिमांड जोन के पास इसकी एंट्री हो चुकी है और रिस्पेक्ट करने की भी कोशिश चल रही है। और यहीं पे हम लोग अगर बात करते हैं अपने क्रूड ऑयल के बारे में तो उसमें भी अच्छी खासी बिकवाली देखने को मिली है। तो इसका सीधा सीधा यहाँ पे कनेक्शन होता है पेंट की कंपनी से, या फिर बात करें यहाँ पे स्पाइस जेट या फिर बात करें इंडिगो से, इनको काफी ज्यादा बेनिफिट मिलता है क्रूड को ऑयल, क्रूड ऑयल के यहाँ पे नीचे गिरने से। तो यहाँ पे रडार में रख के चलना है। आज के हाई और कल का हाई ऑलमोस्ट सेम था, तो जैसे ही ये इकतीस सौ के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट करेगा यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे ऊंचाइयाँ नजर आ सकती है। तो ध्यान में रख के चलना है यहाँ पे ASIAN Paints को। और यहाँ पे शॉर्ट अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है, जहाँ पे 3310 के लेवल को अगर ये हिट करता है तो यहाँ पे तैतीस सौ पैंसठ सत्तर के स्टॉप लॉस के साथ में यहाँ पे पुट में भी एंट्री बन सकती है। लेकिन अभी हमें कॉल के साइड में जाना है, ना कि पुट के साइड में जाना है। बात करने वाले हैं अगले स्टॉक के बारे में। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अगर अभी तक आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को कर देना लाइक, कर देना चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आने वाले टाइम में जो भी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट हो या फिर जो भी कुछ लर्निंग पर्पज से वीडियो आए आपको डेफिनेटली टाइम से मिल सके। तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब, और जिन लोगों की इस प्रकार की वीडियो की नीड है उनके साथ शेयर कर देना। अब बात करने वाले हैं एसबीआई बैंक के काउंटर के बारे में। आज हमने देखा एक अच्छा खासा पीएसयू बैंक में ठीक ठाक सी अपने को रिकवरी के साइन देखने को मिले। और एसबीआई की अगर मैं बात करता हूं तो सात सौ इक्यासी के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। लेकिन सबसे बड़ा हर्डल अभी के अकॉर्डिंग जो होने वाला है होगा 805, 810 का लेवल, उसके ऊपर भी जाता है फिर भी हर्डल है। मतलब सबसे बड़ी बात है कि 830 के ऊपर जब तक यहाँ पे एसबीआई बैंक नहीं निकलता अपने को हर्डल ही हर्डल देखने को मिलेंगे। बदल बल्कि यहाँ पे कोई बड़ा न्यूज आ जाए तो बात अलग है, लेकिन अगर न्यूज नहीं आता तो इसको ऊपर जाने में काफी ज्यादा कठिनाइयों का सामना करने वाला है बाकी पीएसयू बैंक के मुकाबले। तो मुझे ऐसा लगता है कल इसे शॉर्ट साइड में यहाँ पे हम लोग रडार में रख के चल सकते हैं कल या फिर परसों के लिए, क्योंकि मार्केट अगर यहाँ से ट्रैप करती है तो यहाँ पे लीड कर सकता है यहाँ पे बैंकों के अंदर एसबीआई के बैंक डाउन साइड के अंदर। तो कल के डे में अगर अपने को कोई भी मौका मिलता है सात सौ नब्बे, सात सौ बानवे, पिचानवे के आसपास, तो हम लोग को जाना है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर और वहां पे देखना है सिर्फ बेरिश सेंटीमेंट। अगर वहां पे बेरिश सेंटीमेंट देखने को मिलते हैं तो डेफिनेटली हम लोग जा सकते हैं 810, 812 के 15 मिनट के क्लोजिंग बेसिस पे और अपने स्टॉप लॉस के साथ, और यहाँ पे हम लोग डाउन साइड के पुट में एंट्री ले सकते हैं, जहाँ पे 800 का जो पुट का प्राइस होगा या फिर 800 जो स्ट्राइक प्राइस होने वाला है वो अच्छा खासा अपने को रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे दे सकता है इंट्राडे बेसिस पे। तो इसको ध्यान में रख के चलना है। बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में। तो टाटा मोटर्स की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे बढ़िया यहाँ पे आज के दिन में उछाल देखने को मिली, जहां पे टाटा मोटर्स ने आज के डे में अगर मैं बात करता हूं लो की, तो इसने बनाया था आठ सौ तिरानवे के आसपास का और उसने दोबारा से हाई मारा 924 का। तो एक बहुत अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला दोनों साइड के अंदर। तो अगर मैं यहाँ पे सपोर्ट लेवल की बात करता हूं तो ऑलमोस्ट ये जो अपना एग्जिट पोल वाला अपना जो बोल सकते हैं अपना सपोर्ट था या फिर लो था, उसके आसपास से इसमें रिकवरी देखने को मिली है। तो अभी हमें ये नहीं समझ लेना है कि हाँ यहाँ से अब सब कुछ नेगेटिव सेंटीमेंट खत्म हो चुके हैं, सब कुछ ऊपर जाने वाला है। लेकिन हाँ, जब तक ये आठ सौ पिचासी, आठ सौ अट्ठासी का लेवल यहाँ पे कायम है, तब तक अपने को पूरी तरीके से बेयरिश नहीं होना है, क्योंकि इसने एक बड़े रेंज का ब्रेकडाउन भी किया है, तो इस चलते हम लोग ज्यादा बुलिश भी नहीं हो सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग अपने को ट्रेड प्लान करना है। और बात करने वाले हैं यहाँ पे अशोक लेलैंड के बारे में। अशोक लेलैंड का अगर मैं देखता हूं तो अशोक लेलैंड ने क्या किया है, एक बहुत बड़े रेंज का इसने ब्रेकडाउन किया और यहाँ पे एक सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है जो कि इसके लिए आखिरी उम्मीद होने वाली है। अगर इस सपोर्ट को ये रिस्पेक्ट नहीं करता तो अपने को अच्छा खासा फॉल देखने को मिल जाएगा। तो सपोर्ट के लेवल की बात करते हैं तो 219 का लेवल निकल के आता है, उसके नीचे यहाँ पे सस्टेन करता हुआ दिखता है, बड़े फॉल की तरफ जा सकता है जहां पे 211-12 का पहला टारगेट होगा। उसके बाद देखेंगे 205 206 का अगला टारगेट, और हो सकता है कि मार्केट अगर नेगेटिव रहती है इसी प्रकार से तो 190 से लेकर 192 के यहाँ पे लोअर टारगेट भी हिट कर सकता है। बात करते हैं यहाँ पे अगर बुलिश सेंटीमेंट रहते हैं, मार्केट में आती है अच्छी खासी खरीदारी, तो अपने को ध्यान रखना है सिर्फ इस लेवल का, जो कि अगर मैं यहाँ पे लेवल की बात करता हूँ तो ये लेवल निकल के आता है 235 से लेकर 242 का रेंज। इसके बीच में अगर आता है, मौका मिलता है पुट में अपॉर्चुनिटी बनाने का और रिस्क रेट अगर लगता है अपने को फेवरेबल, तो डेफिनेटली अपने को जाना चाहिए 240 250 के पुट के साइड में यहाँ पे एंट्री बनानी चाहिए। बात करने वाले हैं स्टॉप लॉस की, तो 244-45 का स्टॉप लॉस होने वाला है 15 मिनट के क्लोजिंग बेसिस पे, और यहाँ पे अच्छे खासे यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड अपने को मिल सकते हैं इस ट्रेड के अंदर, तो इसको रडार में रखकर चलना है। बात करें किसी भी एंट्री बनाने से पहले एक छोटे से डिस्क्लेमर के बारे में, तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप कुछ भी बाइंग सेलिंग करने की सोच रहे हैं तो खुद की रिसर्च जरूर कर लें, क्योंकि ये मेरी खुद की रिसर्च है, किसी भी शेयर में कोई भी बाइंग या फिर सेलिंग की कोई सलाह नहीं होने वाली है इस वीडियो के थ्रू। क्योंकि सबसे बड़ी बात है आपकी मेहनत की कमाई है, किसी के बोलने पे पैसे नहीं लगाने हैं। आपको सबसे पहले कैलकुलेट करना है अपना रिस्क। जब तक आपको ये नहीं पता चलता कि मेरा यहाँ पर रिस्क कितना होने वाला है, अगर लॉस होता है, अगर स्टॉप लॉस होता है तो आपका लॉस कितना हो सकता है, तो सबसे पहले उसे जानना है। अगर किसी ट्रेड में आपको ऐसा लगता है कि लॉस बड़ा हो सकता है, कितना भी आप लोग पॉजिटिव हो उस ट्रेड को इग्नोर करके चलना है, क्योंकि एक बार आपका कैपिटल चला गया फिर आप लोग मार्केट में सस्टेन नहीं कर पाएंगे। तो बात करने वाले हैं अगले स्टॉक के बारे में। ये निकल के आता है IT sector से ही नाम होने वाला है FSL का काउंटर। काफी लंबे टाइम के बाद हमने इसको यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है। आज के डे में हम लोग अगर बात करते हैं तो अच्छी खासी तेजी देखने को मिली अच्छे खासे IT stock के अंदर। अब यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ क्लोजिंग की तो 316 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है, और अभी के अकॉर्डिंग जो सपोर्ट निकल के आता है वो 292, 9, 292 से लेकर 290 का सपोर्ट होने वाला है। जब तक वो ब्रेक नहीं करता हम लोग बाइंग के साइड में जा सकते हैं। बात करने वाले हैं 305 तक अगर डिप भी देखने को मिलता है तो हम लोग एड ऑन करके चल सकते हैं। अब आता है टारगेट की बात। टारगेट की बात करते हैं तो 330 का पहला टारगेट निकल के आता है, तीन सौ, चौंतीस, तीन सौ तीस, तीन सौ पैंतीस का पहला टारगेट होगा।
340 से लेकर 342 का सेकंड टारगेट, और जब ये 345 के ऊपर सस्टेन करेगा तो यहाँ पे 350 और 55 के भी ऊपर के लेवल देखने को मिल जाएंगे। तो इसको रडार में रख के चलना है। बात करने वाले हैं अगले स्टॉक के बारे में, ये निकल के आता है O F F S, sorry O F S S, मतलब यहाँ पे ओरेकल फाइनेंस सर्विसेज, यहाँ पे जो कि IT sector से रिलेट करती है। आज के डे में हमने देखा लगभग दो सौ चौवन पॉइंट की यहाँ पे तेजी देखने को मिली, लेकिन सबसे बड़ी बात है इस लेवल को सस्टेन करना, क्योंकि एक बार इसने ट्राई किया लेकिन ऊपर से यहाँ पे बिकवाली देखने को मिली थी। तो यहाँ पे लेवल जो निकल के आते हैं वो होने वाला है 11,550 का। उसके ऊपर जब डेली की क्लोजिंग सस्टेन करता हुआ दिखेगा, यहाँ पे अपर साइड में अच्छे खासे मूवमेंट देखने को मिलेंगे, जहां पे पहला टारगेट यहाँ पे नजर आएगा ग्यारह, ग्यारह हजार नौ सौ का पहला टारगेट होगा। उसके बाद देखेंगे 12,000 और 12,300 से लेकर 12,500 के भी ऊपर के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। तो इसको रडार में रख के चलना है। सबसे बड़ी बात है कि 11,550 के ऊपर सस्टेन कर जाना। बात करने वाले हैं IOC के बारे में। अगर मैं IOC की बात करता हूं तो एक बड़े टाइम फ्रेम के एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है, और एक ये जो ये हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं ये एक यहाँ पे छोटा सा सपोर्ट है, उसको भी रिस्पेक्ट करता हुआ दिख रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि डेली क्लोजिंग बेसिस पे 159 के नीचे जब तक ये क्लोज नहीं होता तब तक अपने को पूरी तरीके से बेरिश नहीं होना है, और ना ही इसके अंदर अभी हमें को बुलिश भी होना है। जब तक ये 172 के ऊपर क्लोजिंग और सस्टेन ना कर जाए अपने को यहाँ पे बुलिश भी नहीं होना है। मतलब इस रेंज में जब तक यहाँ पे फंसा हुआ है अपने को इग्नोर करके चलना है। बात करने वाले हैं डाबर इंडिया के बारे में। डाबर इंडिया की बात करें तो यहाँ पे अच्छा खासा फॉल देखने को मिला, और फॉल के बाद ये हमने जो जोन यहाँ पे मार्क किया था उसके अंदर भी एंट्री नहीं हुई, और उसके बाद मार्केट में जो है अपने को यहाँ पे फॉल देखने को मिला, वो यहाँ सीधा गैप डाउन के यहाँ पे नजारे देखने को मिले। अब यहाँ पे अगर देखते हैं क्लोजिंग की बात करते हैं तो 5 6 7 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। सबसे बड़ी बात है कि अब यहाँ पे आरएसआई अपने को कर रहा है इंडिकेट कि बाइंग की साइड में जाना चाहिए। तो सबसे बड़ी बात है अपने पास जो लेवल निकल के आते हैं वो होने वाला है 550 से 530 का लेवल, जो कि बढ़िया सपोर्ट निकल के आ सकता है। आरएसआई इंडिकेट कर रहा है कि बाइंग के साइड में जाना चाहिए, और यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे लेवल के साथ में और आरएसआई को अगर मैच करते हैं तो अच्छा सा रिस्क रिवॉर्ड अपने को देखने को मिल सकता है। तो आने वाले दिनों में अगर इस लेवल पे अपने को देखने को मिलता है डाबर तो डेफिनेटली बाइंग के साइड में जाना चाहिए, मेरे रिस्क के अकॉर्डिंग, मेरे को अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग। बाकी एक बार खुद बाइंग या फिर सेलिंग करने से पहले खुद की रिसर्च जरूर कर लीजिएगा आप लोग। बात करने वाले हैं SBILIFE के काउंटर के बारे में। आज हमने देखा लगभग 60 पॉइंट की यहाँ पे नेगेटिव क्लोजिंग देखने को मिली है, और परसेंटेज में देखते हैं तो लगभग साढ़े तीन परसेंट की यहाँ पे बिकवाली। अब यहाँ पे अगर देखता हूं तो 1728 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। बात करने वाले हैं सपोर्ट लेवल की, तो ये निकल के आता है सोलह सौ अट्ठानवे पिचानवे से लेकर 1660 के लेवल। इस लेवल के आसपास अच्छा खासा डिमांड जोन है। Weekly plus daily plus one hour का भी अच्छा खासा सपोर्ट है, तो इस लेवल को ध्यान में रख के चलना है। इस लेवल के आसपास अगर यहाँ पे SBILIFE का काउंटर देखने को मिलता है, बुलिश मोमेंटम दिखाता है, तभी जाना है बाइंग के साइड में, अदरवाइज इग्नोर करना ही बेटर होने वाला है। बात करने वाले हैं नेक्स्ट स्टॉक के बारे में। ये होने वाला है ब्रेकआउट स्टॉक। अभी के टाइम में तो ब्रेकआउट स्टॉक नहीं देना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा सा ठीक लग रहा था, जहां पे छोटा सा रिस्क रिवॉर्ड है तो अच्छा खासा अपने को फेवर दे सकता है।
नाम होने वाला है आ, मुंजल ऑटो इंडस्ट्रीज का काउंटर। बात करने वाले हैं क्लोजिंग की, तो 126 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है और लास्ट के एक हफ्ते से हम लोग देखेंगे तो एक ही रेंज में क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो अगर मैं सपोर्ट लेवल की बात करता हूं तो 114 का बढ़िया सपोर्ट लेवल अभी को अकॉर्डिंग निकल के आता है। 114 के लेवल को ब्रेक करता है डेली क्लोजिंग बेसिस में तो और भी डाउन साइड देखने को मिल जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है एक रेजिस्टेंस फेस करता हुआ दिख रहा है जो आज का हाई था 127 का, उसके ऊपर जब ये क्लोजिंग सस्टेन करता हुआ दिखेगा कल के डे में या फिर परसों के डे में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा, जहां पे पहला टारगेट होगा 130, 134 और हो सकता है 140 की तरफ भी यहाँ पे जाता हुआ दिख सकता है। बात करने वाले हैं अगले और लास्ट स्टॉक के बारे में, ये अपना होने वाला है सुजलोन का काउंटर। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ क्लोजिंग की तो यहाँ पे 73.64 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। जो हमने रेजिस्टेंस सॉरी जो हमने सपोर्ट या फिर बोले तो डिमांड जोन मार्केट की दिया था आपके साथ में, उसी के पास यहाँ पे एंट्री हुई और यहाँ पे क्लोजिंग करने की कोशिश है। लेकिन सबसे बड़ी बात है अगर हम लोग बाइंग के साइड में जाना चाहते हैं तो बेटर है कि एक बार 77 के ऊपर सस्टेन होने की वेट करें, अदरवाइज यहाँ पे दोबारा से ट्रैप कर सकता है। तो यहाँ पे सुजलोन के लिए अभी के अकॉर्डिंग जो सपोर्ट है वो 65 का निकल के आता है। जिन्होंने अगर लॉन्ग टर्म में बाय कर रखा है और अब वो चाहते हैं स्टॉप लॉस, तो 65 का यहाँ पे स्टॉप लॉस होने वाला है। कोई भी डाउनफॉल देखने को मिलता है 68, 69 तक हम लोग दोबारा से डिप में बाई करके चल सकते हैं 65 के स्टॉप लॉस के साथ में। और इंट्राडे या फिर जो भी अपने को ऊपर की साइड में टारगेट मिले यहाँ पे ट्रेल करना ही बेटर होगा, क्योंकि मार्केट के सेंटीमेंट अभी के अकॉर्डिंग थोड़ा ठीक नहीं लग रहे हैं। अब जाते जाते एक बार हम लोग बात करते हैं DOW JONES के बारे में। DOW JONES की अगर मैं बात करता हूं तो DOW JONES मुझे थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा, और जो सपोर्ट हमने मार्क किया था इकतालीस हजार आठ सौ आठ सौ बीस, आठ सौ का लेवल, वो अभी तक रिस्पेक्ट करता हुआ दिख रहा है, लेकिन उस तरीके से मूव देखने को नहीं मिली जो कि यहाँ पे देखने को मिली थी। मतलब यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया उसके बाद से, और लगातार यहाँ पे बिकवाली या फिर बोले तो साइडवेज या फिर डाउनफॉल मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात है अगर ये नेक्स्ट दो दिनों में एक बड़ी यहाँ पे ग्रीन कैंडल नहीं बनाता तो अपने को हो सकता है ग्लोबल मार्केट में भी यहाँ पे बिकवाली देखने को मिली और फिर अपने को इंडियन मार्केट में भी अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है। तो ये थे मेरे कल के लिए वीडियो, अ, कल के लिए मार्केट के लेवल्स। अगर ये लेवल्स आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को करना लाइक, कर देना चैनल को सब्सक्राइब, और जिन लोगों को इस प्रकार के वीडियो की नीड है उनके साथ कर देना शेयर। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए bye, take care and keep watching my videos.